3 हफ्ते हो चुके थे और हमने सोचा कि हमने सब कुछ कंफर्टेबली कंप्लीट कर लिया, लेकिन यहाँ पर जिम गॉर्डन और रेड हुड दोनों देख रहे थे उस कमरे में जहाँ पर अनडेड्स छुपे हुए थे और वो कहता है कि हमें इन अनडेड एलिफेंट के बारे में कुछ करना चाहिए। और यहाँ पर तभी कसांड्रा केन जिम गॉर्डन को बुलाते हुए आती है और जिम गॉर्डन रेड हुड को समझाते हुए जाता है कि इसे ओपन करने की कोशिश मत करना जेसन, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि तुम इस डोर को खोलने के बाद यहाँ पर रहोगे। यहाँ पर वो देखते हैं कि लुइस लेन ब्रॉडकास्ट कर रही थी और वो बता रही थी कि 1 घंटे के अंदर वो लोग अर्थ छोड़ने वाले हैं और उनके पास 2 सेंचुरीज मौजूद है, एक थेमिस्क्रिया और दूसरा पॉइजन आइवी का जंगल गौतम में। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं DCEASED की, जहाँ पर वो लोग 2 आर्क्स में बैठकर निकल चुके थे। लेकिन इस वक्त जिम गॉर्डन एक फैसला करता है और उस रेडियो को बंद करता है। यहाँ पर जेसन कहता है कि हमें गौतम में जाना चाहिए उस जंगल में, लेकिन वो कहता है नहीं, हमें नहीं जाना चाहिए। और वो देखता है उन बच्चों को जो वहाँ पर खेल रहे थे और वो कहता है हम यहाँ से 3 लोग निकल सकते हैं, लेकिन इन बच्चों को दूसरी सिटी में ले जाना क्या ये मुमकिन है? क्या हम यहाँ पर रहकर डिफेंड नहीं कर सकते?
Rolling the dro, high in the clouds, I stay in the zone. Keep it homegrown, money I'm blown, if it ain't on that loud, I'm on my way home. High in the clouds, I stay in the zone. Ain't on the loud, I'm on my way home.
Paul's pyramid, जहाँ पर वैंडल सैवेज ने अनकिलेबल्स को रखा था एपोकैलिप्स से लड़ने के लिए, जहाँ पर लेडी शिवा को मिरर मास्टर कुछ बताने आता है और वो कहता है कि वो जिंदा है। तब शिवा कहती है कि मुझे वहाँ पर ले चलो। कसांड्रा केन, जहाँ पर उससे मिलने लेडी शिवा यानी कि उसकी माँ आती है और वो उसे अपने साथ जाने के लिए ऑफर देती है, लेकिन कसांड्रा केन कहती है कि नहीं, यहाँ पर ये सारे बच्चे हैं वो भी हमारे साथ जाएंगे। तब वो कहती है कि स्टूपिड मत बनो क्योंकि ये दुनिया का एंड है और यहाँ पर तुम लॉयल्टी नहीं दिखा सकती। फिर भी कसांड्रा कहती है कि नहीं, बच्चे हमारे साथ जाएंगे। और काफी बहस होने के बाद दोनों हाथापाई पर उतर आते हैं और यहाँ पर लेडी शिवा उसे एक पंच मारती है और दूसरे पंच के वक्त जेसन उसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है मैं झूठ नहीं बोलूंगा, लेकिन एक पार्ट तुम्हें ऐसे ही लड़ते हुए देखना चाहता है और दूसरा पार्ट तुम्हें ज्वाइन करना चाहता है। लेकिन तभी जेसन को एक जोरदार किक पड़ती है और तभी लेडी शिवा वहां से निकल जाती है उन सभी बच्चों और अपनी बेटी को छोड़कर। यहाँ वैंडल सेवेज आता है और उसे ये सब पता चलता है कि वो अपनी बेटी से मिलने गई थी। तब वो कहता है कि ये सर्वाइवल है, ये कोई चैरिटी नहीं है।
मिरर मास्टर हमारा कंटिजेंसी प्लान है, अगर कुछ हुआ तो वो हमारे लिए एस्केप बन सकता है, वो एसेट है और तुम उसे ऐसे पर्सनल कामों के लिए रिस्क में नहीं डाल सकती। और वो लेडी शिवा का हाथ पकड़कर जोर से दबाता है। तब स्लेड कहता है मैं सजेस्ट करता हूँ कि तुम्हें यहाँ पर शांति से काम लेना होगा। और स्लेड आगे कहता है तुमने वोलेटाइल ग्रुप ऑफ पीपल्स को और किलर्स को एक ही छत के नीचे लाकर रख दिया है, इस वजह से टेंशन और उससे भी बुरा हम बोर हो रहे हैं और इस वजह से कहीं ऐसा ना हो कि हम एक दूसरे को ही मार दे। वो आगे कहता है कि हमें बाहर के उस एपोकैलिप्स से लड़ना है, ना कि एक दूसरे से। और यहाँ पर सैवेज शांत हो जाता है और कहता है कि मुझे माफ करना स्लेड मेरे इस बर्ताव के लिए, लेकिन क्या तुम मेरे साथ अंदर आओगे क्योंकि मुझे तुमसे प्राइवेटली कुछ बात करनी है। और तब रेवेजर बताती है कि ये अच्छा आइडिया नहीं होगा, लेकिन फिर भी उसके साथ स्लेड आगे बढ़ता है और एक रूम में ले जाते हुए सैवेज कहता है कि तुम्हें आज ना कल ये दिखाना ही था। और अंदर जाते ही वो देखता है कि क्रीपर को फाड़ कर रख दिया गया था और जैसे ही वो कुछ समझ पाता इससे पहले ही सोलोमन ग्रंडी का एक पंच आकर उसे लगता है और वो बेहोश हो जाता है। यहाँ पर दूसरी टेबल पर डेथ स्ट्रोक और पहली टेबल पर क्रीपर था। और यहाँ पर सैवेज बताता है कि वो उसे फाड़ कर ये देखना चाहता है कि एंटी लाइफ इक्वेशन वायरस उन दोनों से इम्यून कैसे रह गया और वो यही चेक कर रहा था कि तभी रेवेजर अपनी तलवार उसके सीने में डालते हुए कहती है कि किसी भी ऐसे को डबल क्रॉस करने की कोशिश मत करना जो फ्यूचर देख सकता है। और यहाँ पर क्रीपर और डेथ स्ट्रोक को छुड़ाकर वो देखती है कि यहाँ पर कुछ अनहोनी होने वाली है और वो वहां से निकल जाती है। तब वो कहता है कि तुम भाग क्यों रही हो, तुमने क्या देखा? तब वो कहती है मैं सरप्राइज स्पॉइल नहीं करना चाहती। तब सैवेज कहता है मैं 53,000 ईयर्स से यहाँ पर हूँ और मैं रेयरली ही सरप्राइज होता हूँ। और तब वो देखता है कि एक बहुत बड़ा सरप्राइज उसके सामने था, इन्फेक्टेड wonder woman. और वो पहले सैवेज को फाड़ती है और एक पंच में सोलोमन ग्रंडी दीवार तोड़कर बाहर निकल जाता है। यहाँ पर सारे विलन समझ चुके थे कि उन्हें अब क्या करना है और मिरर मास्टर के साथ वो लोग एक एक करके वहां से जाने लगते हैं। लेकिन कोल्ड वहीं पर रहकर कहता है कि मैं इसे स्लो करने की कोशिश करूंगा और मिरर मास्टर से कहता है कि वो उसे लेने वापस आए। यहाँ ब्लूथावन के उसी स्कूल में वो सभी विलन्स आकर रेस्ट लेने लगते हैं और यहाँ पर मिरर मास्टर वापस कोल्ड को लेने जा चुका था, लेकिन वो देखता है कि कोल्ड भी इन्फेक्टेड हो चुका था और अब mirror master anti life equation का शिकार बन चुका था। यहाँ पर लेडी शिवा को देखकर कसांड्रा केन खुश होती है, लेकिन जिम गॉर्डन कहता है कि तुम मर्डरर, साइकोपैथ्स और मॉन्स्टर्स को यहाँ पर ले आई। तब क्रीपर कहता है लेकिन किसी में अगर ये तीनों क्वालिटी एक साथ हो तो उसका क्या। यहाँ पर आगे बातचीत करने के बाद वो लोग इस नतीजे पर पहुंचते हैं कि वो लोग यहाँ पर रह सकते हैं, लेकिन वो लोग अभी भी दो लोगों की राह देख रहे थे। तब स्लेड कहता है कि मुझे नहीं लगता कि वो लोग आएंगे।
वो एक किचन में जाते हैं और अपनी बहस जारी रखते हैं। और यहाँ पर रोज कहती है हम सी के मीलों नीचे थे, लेकिन wonder woman हमें अभी भी हिट करने के लिए वहां पर आ पहुंची, उसने हमें ढूंढा कैसे? और वो आगे कहती है मेरी थ्योरी के हिसाब से वो पूरी दुनिया के ऊपर से उड़ रही थी और एंटी लाइफ इक्वेशन पता नहीं कैसे लेकिन लाइफ सेंस कर लेता है। तब रेडवुड कहता है लेकिन हमारे आसपास जो ब्लाइट्स है उनका क्या, वो लोग अंदर क्यों नहीं आए? तब वो कहता है कि उनके पास कोई पावर नहीं है और जब कोई अनदर सुपर पावर उनके साथ मिलेगी तो वो लोग उस दीवार को तोड़कर अंदर आ जाएंगे। यहाँ पर जिम गॉर्डन को उन लोग का यहाँ पर रहना पसंद नहीं था, लेकिन वो लोग जानते थे कि इनके अलावा उनके पास कोई और चॉइस भी नहीं है। और तब उन्हें पता चलता है कि यहाँ पर 43 चिल्ड्रंस है और इस बारे में वो लोग बात कर ही रहे थे कि उन चिल्ड्रंस को हमें ट्रेनिंग देकर एक आर्मी की तरह ट्रेन करना होगा। लेकिन जिम गॉर्डन चिल्लाकर कहता है नहीं, मैं अकेला उनकी रक्षा करने के लिए काफी हूँ। तब डेथस्ट्रोक समझ जाता है कि उसने किसी अपने को खोया है और उसे प्राइवेट टॉक में लेकर वो कहता है कि तुम हमेशा उनके पास नहीं रह सकते, हम भले ही मॉन्स्टर्स हो, हम भले ही क्रिमिनल्स हो, लेकिन इंसानियत अब भी हमें जिंदा है। और काफी समझाने के बाद जिम गॉर्डन इस बात पर राजी हो जाता है कि वो लोग यहाँ पर रह सकते हैं और उन बच्चों को ट्रेन भी कर सकते हैं। लेकिन वो लोग चाहते थे कि पहले जो लोग वहाँ उस जिम में बंद थे वो पहले मरे। लेकिन जिम गॉर्डन कहता है कि लेकिन उसमें कुछ बच्चे भी है। तब स्लेड कहता है कि तुम जाकर बच्चों को देखो और यहाँ पर जो नॉइस होगा उसके लिए कोई कारण सोचकर उन्हें बताओ, यहाँ का काम हम पर छोड़ दो। और तब कसांड्रा केन और जिम दोनों वहां पर जाते हैं उन लोगों को समझाने के लिए। और सोलोमन ग्रंडी उस दरवाजे को तोड़कर अंदर देखता है कि तभी जेसन टोड देखता है कि वहां पर एक बच्चा इन्फेक्टेड था जिसका नाम था बिली बैटसन। और जेसन टोड कहता है कि मैं उस बच्चे को जानता था, लेकिन अब कोई बात नहीं, यहाँ पर या तो इस यूनिवर्स में शज़ाम एग्जिस्ट नहीं करता या फिर बिली बैटसन को अभी तक वो पावर्स नहीं मिली और जेसन टोड शायद उसका दोस्त हो सकता है। यहाँ पर पॉसिबिलिटीज कम नहीं है। और वो सभी एक एक करके उन लोगों को मारने लगते हैं। और ये सब होने के बाद बच्चे अपने नए रूममेट से मिलते हैं, जहाँ पर ट्रेनिंग शुरू होती है उन सभी के अराइवल के साथ। हैंड टू हैंड कॉम्बैट जो कि लेडी शिवा और कसांड्रा केन देख रहे थे, डेड शॉट मार्क्समैनशिप उन्हें सिखा रहा था और कुछ ऐसे वैसे लेक्चर्स दिए जा रहे थे क्रीपर के जरिए। और बेन पहली बार बच्चों के साथ घुल मिल रहा था। सोलोमन ग्रंडी फिर से एंजॉयबल हो चुका था और आखिरकार स्लेड बच्चों से काफी हार्ड ट्रेनिंग करवा रहा था। और इसे देखकर जेसन टोड कहता है इतना हार्ड होने की जरूरत नहीं है, वो आखिरकार बच्चे हैं। तब स्लेड कहता है ऑफ कोर्स वो बच्चे हैं, लेकिन ये बात तुम batman से क्यों नहीं कह रहे थे? क्या batman इससे भी सॉफ्ट तरीके से तुम्हें सिखाता था? तब वो कहता है क्या हम दोनों उसी batman के बारे में बात कर रहे थे जो कि वायलेंट स्काउल और पॉइंटी ईयर्स के साथ था? तब डेथस्ट्रोक कहता है जितना मैंने सुना है वो उनमें से था कि तुम अगर चलने के लिए तैयार हो तो तुम्हें भागने पर मजबूर कर दे, और इसी का रिजल्ट ये है कि ये क्लाउन ने तुम्हें एक क्रोबार के साथ तुम्हें दिमाग में मारा। यहाँ पर रोज उन दोनों का झगड़ा सुलझाकर उन दोनों को अलग कर देती है और वो दोनों बातें करने के लिए बाहर निकल आते हैं। लेकिन तभी बेन यहाँ पर घूम रहा था और देख रहा था कि कहीं कोई बच्चा बाहर नहीं छूटा है। लेकिन तभी एस वहां पर आता है और वो एस के साथ बात कर ही रहा था कि तभी इन्फेक्टेड मिरर मास्टर पीछे से आकर बेन को इन्फेक्ट कर देता है।
यहाँ पर रेड हुड और रोज दोनों अंदर आते हैं और वो लोग देख रहे थे कि मिरर मास्टर एक एक करके बच्चे अंदर ले जा रहा था, लेकिन डेड शॉट उनमें से एक बच्चे को बचाकर खुद को सेक्रीफाइस कर देता है। और कसांड्रा केन भागते हुए आती है और कहती है कि बेन इन्फेक्टेड हो चुका है और वो मुझे धक्का मारकर बाहर की तरफ भाग गया। तब जिम गॉर्डन बाहर जाकर देखता है कि वो किस वजह से बाहर गया था। बेन भागकर आउटसाइड की तरफ गया था एक ही वजह से। और तब हम देखते हैं वो उस दीवार को फाड़कर इन्फेक्टेड को अंदर ला रहा था। वो कंट्रोल किया जा रहा था इक्वेशन के जरिए और एंटी लाइफ इक्वेशन अपग्रेड हो चुकी थी।